नमस्कार इस वीडियो में हम बात करेंगे अर्द वेतन आवकाश क्या होता है यानि कि जिसे हम HPL कहते हैं ये क्या होता है और इसकी जो गणना केशे की जाएगी और इसका जो भुगतान यानि कि इसका एक आवकाश की रूप में उपभोग किशी भी सरकारी करमचारी की मादियम से करने वाले हैं तो वीडियो को लाज तक देख लेना चलिए शिरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं RSR नियम 93 के अनुसार HPL हाप पे लिव अर्द वेतन आवकास जिसे हम सामने तोर पर मेडिकल आवकास कहते हैं क्योंकि हम इसका अपयोग मेडिकल यानि कि चिक एक पूर्ण वर्ष में 20 HPL प्रदान की जाती है 20 HPL प्रदान की जाएगी अब यह दरसल किसकी आधार पर होती है यह आपकी सेवा न्यूक्ति से न्यूक्ति तिथी से न्यूक्ति तिथी तक इसके वर्ष की गणना की जाती है माल लीजिए आपकी न्यूक्ति तिथी एक जनवरी है तो एक जनवरी से 31 दिशमबर तक आपकी इसमें HPL की गढ़ना की जाएगी और उस तोरान आपके खाते में आपकी सर्विश्बुक में इसकी एंट्री होगी एक वर्ष की शमापते के बाद आपकी सर्विश्बुक में 20 HPL जोड दी जाएगी ठीके अब दरसल जै कि PL जो हम संग्रहित करते हैं उसका हमें नकद भुगतान सरकार की ओर्ष किया जाता है धिकतम 300 की रूप में लेकिन जो HPL है आप कितनी भी संग्रहित कर लो आपकी शेवा निवर्ती के समय आपको इसमें कोई विशिश फाइदा नहीं होने वाला अगर आप भोग नहीं कर खते हैं तो वो लेष्च हो जाती है इसमें किसी परकार का नखटी करण नहीं होता है अब दरसल इसका को जिस परकार से PL में हम रूपांतरीत अवकास ले रहे थे कि उसको PL को रूपांतरीत करवा रहे थे एक तो चिकिटसा प्रमान पत्र की अधरर पर दूसरा निजी कारणों से, HPL का मतलब यह होता, अगर आप इंच छुटी का उपयोग करते हैं, तो आप महीने के आधा पे ले शकते हैं, मान के चलिए आपके पास 30 चुटी है, 30 HPL है, अगर आप 30 का उपबोग करते हैं, तो आपको 15 दिन का वेतन मिल जाएगा, तो सामनेत हैं हमेशा नहीं करते हैं, हम क्या करते हैं, कि जैसे हमारे पास 30 HPL है, तो 15 दिन की चुटी मिल जाएगी, इसमें क्या होता, HPL में अगर आपको मिलेगी तो 20 HPL, लेकिन जब आप इसका अभबोग करोगे, 20 का अभबोग करोगे, तो इसमें ये 40 कट जाएगी, मतलब ये है, कि 20 मतलब 10 दिन का आभबास इसके उपर आप ले शकते हैं, एक तो चिकेच्चा परमान पत्र के अधर पर, दूसरा निजी कारणों के अधर पर, इसके साथ साथ ये भी प्रावधान किया गया है, कि 180 दिन का भबोग इसे आप बिना परमान पत्र के ले शकते हो, अगर कोई करमचारी किशी भी अनुमोदित पाठे करम में परवेश ले रहा है, और इस बात को प्रूब कर ले कि ये जन हित में जरूरी है, अगर वह समझ ले कि वास्तों में कोई करमचारी इस प्रकार के पाठे करम में परवेश ले रहा है, जो सारुजनिक हित में है, तो इस आथाल पर उसे सुईकर्ट कर सकता है, डिपेंड करता है आपके श्रस्तापरदान समंधित अधिकारी पर अब दरसल एक ये तो हो गया कि आपके पास जो HPL है उसका आप उपभोग किस परकार से कर सकते हो लेकिन दूसरा एकस में एक सिस्टम होता है किशी भी करमचारी को अधे अवकास दिया जा सकता अधे ओकास का मतलब यह होता है कि आपके पास कोई किसी परकार का अवकास शेश नहीं है और आप श्रेवा के दोरान एक लंबी चुटी चाहते हैं और सर्विस ब्रेक ना हो इसके लिए अधे अवकास का अधे अवकास का प्रावधान रखा गया है जिसे खाता है अगर आप लेना है तो उसकी अधिक्तम सीमा रखी गई है 360 दिन था ठीक है और एक शमय में 90 दिन का यह आवकास दिया जा सकता है और इसका कारण क्या होगा वो मैं आपको इस्परस्ट कर देता हूँ जैसे हम यहाँ पे देखते हैं इसमें स्परस्ट किया गया है कि कुछ इस्टतियों में जैसे शेवा निवर्तिशे पूर्व के अवकासों के मामलों को छोड़ कर अधे अवकास इस्थाई शेवा के राजे करमचारियों को निम्निकित सर्तों पर श्वीकर्थ किया जाएगा अवकास श्वीकर्थ करने वाला प्राधिकारी इस बात से संतुष्ट हो कि एसा करमचारी अधे अवकासों से वापस उपस्तित हो जाएगा क्योंकि जो अधे अवकास होता है वो आपको advance में HPL दी जाती है मत जैसे कि आपने अभी आपको आपके पास कोई HPL नहीं है और आप चाहते हैं कि आपको 30 दिन की छुटी चाहिए 30 दिन का आवकास चाहिए तो इसी इस्तति में आपका जो समंधित प्रादिकारी होगा की रूप में मतलब आपकी जो सर्विश बुक में एंट्री की जाएगी कि इसे खर्ज कर दिया गया तीश का और जैसे जैसे आपकी सर्विश आगे बढ़ती जाएगी प्रतेक वर्ष में जो बीश HPL में लेगी उसमें ये सारी चीजे लेप्स होती जाएगी अब ये सारा डिपेंड करेगा आपके समंदित संस्ता परदान पर समंदित जो प्राधिकरी अधिकरी है उस पर डिपेंड करेगा कि वो आपको देता है या नहीं देता है अधे अवकासों की शंख्या उस अनुमातित संख्या से अधिक नहीं होगी जो एक बार एक करमचारी एशे अवकासों से वापस आकर उतनी ही शंख्या में अर्द वेतना होगी मतलब यह है कि अगर आप चालीश वर्ष की उमर में है और आपको अधे अवकास चाहिए तो संस्ता परदान यह प्रूप कर दे कि अगर आप इस प्रकार से ले रहे हैं तो आप वापस जब सर्विस जोईन करोगे और शिवा नियोतितिति तक उतने संग्रहित कर लोगे उसी कि आधार पर आपकी अधे अवकास शुईकर्थ किया जाता यह दिपैंड करेगा आपके शंस्ता परदान पर और संपुर्ण शेवा काल में 360 से अधिक अधे अवकास किसी भी इस्तति में नहीं दिया जाएगा एक शमय में एक समय में 90 दिन से अधिक नहीं होगा और 180 दिन का जो आवकास है वो चिकित सा पर्मान के आधार पर दिया जाएगा और अन्य आधार पर 6 आधार पर 6 आधार सकता है अब दरसल ये तो था अदे आवकास कि आपके पास कोई आवकास शेश नहीं है उसके बावज़ुद भी आपको आवकास का लाब दिया जा रहा है मतलब यूं कह सकते हैं कि एडवांस में आपको HPL शेकर्द की जाती है और ये पूरण तया डिपेंड करता है समंदित अधिकारी पर शमंदित अधिकारी को ये विश्वास हो जाए कि ये जो करमचारी है जिसको हम अदे आवकास दे रहे हैं वो वापस शेवा पर लोट जाएगा और वापस उसे इस परकार से संग्रहित करने के बाद में इसकी पूरती हो जाएगी और इस दोरान अगर आप चाहो तो आधा पेमेंट भी ले सकते हो और चाहो तो पूरा पेमेंट भी ले सकते हो आपके चोईश पर निर्भर करता है अब दरसल किसी भी करमचारी को अधे आवकास दे दिया गया अधे आवकास देने के बाद में किसी करमचारी की क्योंकि अधे आवकास से वापस लोडते कोई करमच तो उस करमचारी को सेवा से निश्काशित कर दिया जाए तो उस करमचारी के खाते से जो उसके शेश अन्यावकासों से जो नकदी करन होना है उसके माद्यम से उसकी वशूली की जाएगी तो इस परकार से आप समझ सकते हो कि HPL जो होता है ये किस परकार से कोई करमचारी गिरहत कर सकता है और इसका अप्वो केशे किया जा सकता है तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद